Hello guys, welcome back to my channel. Eid special में हम लोग आज बनाएंगे शीरकुरमा, जो कि हर घर में बनेगा ईद में, और इसकी बहुत ही इजी और कंप्लीट रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। यहाँ पे मैंने चार लीटर दूध ले लिया है, लो फैट मिल्क ले रही हूँ मैं, क्योंकि बट ऑब्वियस इसमें ड्राई फ्रूट्स और मावा वगैरह सब रहेगा, तो हम लोग लो फैट मिल्क यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं काजू, बादाम, पिस्ता और चारोली, चारोली मैंने एक चम्मच, एक से डेढ़ चम्मच लिया है। बादाम जो है हंड्रेड ग्राम्स क्वांटिटी है, पिस्ता की एटी ग्राम्स की क्वांटिटी है और काजू की भी एटी ग्राम्स की क्वांटिटी है। टोटल मतलब कि पाव किलो जितना मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स है, जो कि दरदरा मिक्सी की जार में डाल के दरदरा पीस रही हूँ। आप चाहे तो कट करके भी डाल सकते हैं, बट मेरे घर में जो है इसे कोर्सली ग्राइंड ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैं यहाँ पे मिक्सी में डाल के इसे कोर्सली ग्राइंड करके साइड में रख दूँगी। यहाँ पे मैं ले रही हूँ क्लैरिफाइड बटर, यानी कि देसी घी ले रही हूँ। तकरीबन पाव किलो जितना मैंने देसी घी लिया है। इसमें पाव किलो के जितना मैं जो है मावा डाल रही हूँ, हाथ से ही ऐसी हम लोग क्रम्बल कर देंगे इसे। पाव किलो की क्वांटिटी मैंने मावे की ली हूँ चार लीटर दूध के लिए। और 200 ग्राम्स जितना सेवई लेना है, ये रोस्टेड सेवई ले रही हूँ मैं। आप देख सकते हैं इसका कलर, ये वाइट नहीं है और ना ही लाइट ब्राउन कलर है, ये रोस्टेड सेवई लेना है। अब यहाँ पे साइड में दूध गर्म हो गया है, तो इसमें हम लोग डाल देंगे शुगर। चार लीटर दूध के लिए मैं जो है दस से बारह चम्मच शक्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच मैंने यहाँ पे इलायची पाउडर डाला है। इसे अच्छे से उबाल आने देंगे। कई लोग जो है दो दो दिन, तीन तीन दिन पहले से शीरकुरमे की तैयारी करते हैं, पता नहीं बादाम को भिगाते हैं, पिस्ते को भिगाते हैं, फिर उसका छिलका उतारते हैं, बहुत ज़्यादा मगज़मारी करते हैं। तो बेटर है कि ये बहुत इजी, सिंपल और बहुत ही अच्छा तरीका है कि आप लोग जो भिगा के ड्राई फ्रूट वेस्ट करते हैं वो वेस्ट नहीं होगा पानी उसका। मुझे दूध की क्वांटिटी कम लग रही थी तो मैंने उसमें पौना लीटर दूध और मिला दी हूँ। और अब हम लोग यहाँ पे जो है ड्राई फ्रूट्स, मावा वगैरह अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। धीमी आंच पे करना है, बिल्कुल भी फ्लेम हाई नहीं करना है। जब तक दूध गर्म हो रहा है यहाँ पे मैं स्लो आंच पे ये पूरा मिक्सचर अच्छे से भून लूँगी, एकदम स्लो आंच पे, क्योंकि देसी घी में हम लोग भूनेंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आती है और मावा वगैरह अच्छे से रोस्ट होता है तो वो ब्राउन हो जाता है। यहाँ पे जो हम लोगों ने ड्राई फ्रूट्स को कोर्सली ग्राइंड किया था वो भी इसमें ऐड कर लेंगे और स्लो आंच पे इसे अच्छा लाइट ब्राउन कलर आने जितना इसे रोस्ट करेंगे हम लोग।
जब तक दूध भी गर्म हो रहा था, यहाँ पे मैंने दूध को हाई फ्लेम पे रखा है, बट मैं बीच बीच में उसे स्टर कर रही हूँ ताकि नीचे से ज़रा भी चिटके नहीं। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं ड्राई फ्रूट्स भी रोस्ट कर रही हूँ मावे के साथ। यहाँ पे दूध में उबाल आने लगा है तो यहाँ पे जो हम लोगों ने अभी मिक्सचर रेडी किया है मावे का, वो पूरा मावे का मिक्सचर हम लोग इसमें डाल देंगे क्योंकि दूध में अच्छा सा उबाल आ चुका है। चूल्हा मैंने स्लो करके फिर डाली थी इसमें, पूरा मिक्सचर इसमें उलट देंगे। आप देख सकते हैं कितना गोल्डन ब्राउनिश कलर है इसका। बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं करना क्योंकि ड्राई फ्रूट्स जो है बहुत जल्दी जल जाते हैं तो एकदम स्लो आंच पे हम लोग स्टर करते हुए इसे रोस्ट करेंगे। इसी में थोड़ा सा और मिल्क ऐड कर लेंगे और पैन को अच्छे से मिक्स करके वो मिल्क भी इसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैंने डाल दिया है पैन में, इसे अच्छे से मिक्स करके ये भी डाल देंगे। बिल्कुल भी बादाम, पिस्ता वगैरह भिगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही बहुत टेस्टी बनता है। मेरे घर में ये शीरकुरमा जो है अक्सर पाँच से सात लीटर तक बनता है, कभी दस लीटर का भी बनता है। डिपेंड करता है कि कितनी फैमिलीज़ आने वाली है कौन कौन रिलेटिव्स आएगा हमारे यहाँ। तो पंद्रह लीटर का भी बनता है, बट ये मैं एक दिन के लिए बना रही हूँ तो ये मैंने पाँच लीटर जितना क्वांटिटी बनाई हूँ। ये दूसरे दिन की वीडियो ईद वाले दिन का आप देख सकते हैं कितना ब्राउनिश बनाई है। एकदम ब्राउन ब्राउन शीरकुरमा बहुत टेस्टी था ये गाइस। इसकी कंप्लीट रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर कर दी हूँ। अगर आप लोग को पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।